Hello.
बोलिए सर। हाँ जी।
Oh, can you hear me?
Yes.
Sir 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 आपका हाथ पैर दोनों पकड़ रहा हूँ, हमको अंग्रेजी नहीं आती, हिंदी में बोलिएगा।
Okay, मेरे तीन क्वेश्चंस हैं, मैंने प्राइवेट चैट में लिखा है। पहली, पहला क्वेश्चन ये है, हेलो,
हाँ हाँ बोलो बोलो बोलो।
कि अगर जाति कर्म से है तो क्या इंसान जब जन्म होता है तो सब इक्वल है? और अगर है तो फिर उनके पिछले जन्म के कर्मों का फल कैसे मिलेगा? वो क्यों वो अलग अलग जाति में पैदा होते हैं? और दूसरा क्वेश्चन ये है कि वर्ण और जाति, क्या ये दोनों असमानता बाय बर्थ यानी जन्म से असमानता नहीं एडवोकेट कर रहे? और तीसरा प्रश्न ये है कि अगर जाति कर्म से है तो स्क्रिप्चर्स, हिंदू स्क्रिप्चर्स में कोई एग्जाम का मेंशन किया गया है कि वर्ण किस इंसान को कैसा देना है? Can you answer this questions please?
Kartik जी आप इसका दे सके तो दे दीजिए।
हम्म, ठीक है। हाँ, ये आपका कहना ठीक है, पिछले जन्म के कर्म से कुल मिलता है, ठीक है ना। अच्छे कर्म है तो श्रीमानों का कुल मिलेगा, अच्छे लोगों का कुल मिलेगा जो संपन्न है। बुरे कर्म है तो चांडाल कुल भी मिल सकता है, गरीब कुल भी मिल।
तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि इंसान जन्म से इक्वल नहीं है, राइट?
फिर तो बीच में काहे बोल रहे हो यार, सीधे आप निष्कर्ष फैसला ही सुना दे रहे हो, मुझे जेरे करने नहीं दे रहे हो।
I am right ji, I am right ji, please अभी कुछ ना बोले, वो पूरा बोले, ठीक है।
सवाल ना, सवाल चार लाइन का होता है, जवाब चालीस पन्नों का भी हो सकता है, ठीक है। तो जी, तो जन्म उसने जब कर्म के आधार पर उसको कुल मिल रहा है तो भेदभाव किस बात का है? यदि ईश्वर अन्याय करके जानबूझ के आपको, जिसने अच्छा काम किया उसको गरीब कुल में पैदा कर दे, बुरा काम किया उसको राजा महाराजा के खानदान में पैदा कर दे, तो आप क्या कहोगे ना ईश्वर <clears throat> बाय बर्थ आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है, नहीं तो नहीं कह सकते ना। हाँ, वर्ण कैसे होता है? वर्ण मतलब जिसको हम वर्ण करते हैं। वर्ण होता है आचार्य के द्वारा, जब कम से कम पच्चीस साल का हो जाएगा तब वर्ण होता है, और ये आचार्य उपनयन संस्कार करके तय करता है कि किस किसको क्या वर्ण देना है, उपदेश देता है, परीक्षा करता है, गुरुकुल में रखता है, और उसके गुण कर्म स्वभाव देखकर आचार्य उसको उपनयन करता है और उसका जो वर्ण है उसको निर्धारित करता है। जाति और वर्ण अलग अलग है। जाति मतलब जो जन्म से होती है, तो जिनकी आकृति एक जैसी है, जन्म से लेकर मरने तक आकृति एक रहती है, जो अपने जैसा ही पैदा करते हैं, समान प्रसवात्मिका जाति है, ठीक है। तो हर मानव मात्र की जाति मानव जाति है, उसमें कोई संदेह नहीं है। वर्ण अलग अलग हो सकता है, गुण कर्म स्वभाव से, आपकी जीविका से, ठीक है। फिर आपका कहना है कौन सा ऐसा पेपर है, भैया यूपीएससी नहीं है कि भैया आपने यूपीएससी क्लियर कर दिया, आईपीएस बन गए, आईएएस बन गए, ऐसा नहीं होता है। सनातन धर्म में गुरु खुद इतने ब्रह्मज्ञानी होते थे कि जैसे सत्यकाम जाबाल ने बताया कि मेरा मेरी जो माँ है उसने जवानी में कई लोगों की सेवा की, मैं समझ लो मैं इशारे में कह रहा हूँ, उससे मैं उत्पन्न हुआ, इसलिए मेरा अपना गोत्र नहीं बता सकता, तो बाप है ही नहीं तो गोत्र कहाँ से बताएगा। तो उन्होंने कहा नहीं ये भोलापन है और ये सत्यवादिता है, इसलिए तू ब्राह्मण है। तो और उसके बाद उनको गुरुकुल में रखा, ब्रह्म विद्या पढ़ाई, ये सब लिखा है छांदोग्य में। बाद में सत्यकाम जाबाल उस गुरु उस गुरुकुल के प्रधान आचार्य भी बने, ये भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो ऐसी कोई प्रेस्क्राइब्ड पेपर नहीं है कि आपने जेईई मेंस निकाल लिया तो आपको फलाना कॉलेज मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है। आचार्य इतने ब्रह्मज्ञानी होते थे, निस्वार्थ होते थे, आपके गुण कर्म स्वभाव देखकर वो निर्धारित करते थे कि आपको क्या जन्म मिलना है, ठीक है। तो ये आपका कुल, इसमें भेदभाव ऐसा कुछ नहीं है, आपने कर्म किए थे इसलिए आप जन्मे हो, गरीब कुल में या उच्च कुल में, वो आपके कर्मों के कारण है। भेदभाव किसी में भी नहीं है, ना वर्ण में भेदभाव है, ना आप किस कुल में जन्म ले रहे हो उसमें भेदभाव है। भेदभाव तब होगा जब आपको बिना किसी कर्म की किसी भी कुल में पटक दिया जाएगा। धन्यवाद।
जी। अच्छा आयन राइट जी आपके अगर अगर आपको संतुष्टिजनक लगा हो कार्तिक जी का आंसर तो तो आप क्या अभी आप स्ट्रीम स्ट्रीम लीव कर सकते हैं सर? या आपको और कोई सवाल है? आयन राइट जी। क्या ये सुन नहीं पा रहे हैं हमको? आयन राइट जी।
Hello, no, I have I have two questions related to this.
Okay बोलिए।
ओके
आपने कहा कि पिछले जन्म के कर्म के हिसाब से कोई गरीब या अमीर घर में पैदा होता है, राइट?
हाँ हाँ।
राइट। तो ये गरीब का मैं ऐसा समझो कि नीची जाति और अमीर का ऐसा समझो कि ऊंची जाति।
हाँ हाँ। नहीं, क्यों जबरदस्ती? ब्राह्मण गरीब नहीं होते, ब्राह्मण गरीब नहीं होते, मतलब ब्राह्मण धन्ना सेठ होते हैं सब, है ना?
Whatever, वो ब्राह्मण तो नाइन्टी नाइन्टी एट परसेंट सब वेल टू do family से आते हैं और गरीब ज़्यादातर तो नीची जाति से आते हैं।
किसने बोल दिया? मिडिल क्लास में, या मिडिल क्लास को जबरदस्ती कौन सा सर्वे किया है आपने कि सारे ब्राह्मण?
और दूसरा क्वेश्चन ये है मेरा, हेलो, कि जो आप जो क्या बोलते हो जनेऊ संस्कार की बात करते हो तो वो कौन से एज में होता है और उस टाइम पे कौन सी कर्म देखा जाता है?
हाँ।
हाँ वही अच्छा सवाल है। उस समय देखो प्राय होता है, आज भी हम देखते हैं माता पिता
मैंने मेरे हिसाब से तो बारह तेरह साल में होता है वो।
बारह तेरह साल में नहीं होता है, आठ साल में होता है।
हाँ आठ साल में कौन सा कर्म करता है वो इंसान?
आठ साल मैं बोलने देंगे तो जवाब दूंगा ना। ब्रह्म ब्रह्म वर्चस काम्य इत्यादि श्लोक है। ब्रह्म वर्चस की जिसको कामना हो, भाई आप ठीक बारे फेल हो जाओ और एमबीबीएस में लोग एडमिशन लेते हैं ना, भले डॉक्टरी निकाल ना पाए, चार साल पाँच साल जितना भी वो निकाल ना पाए, एडमिशन लेता है ना।
नहीं कार्तिक जी, देखिए, अब तो ये भी प्रावधान है कि कुछ खास वर्ग के लोगों को उन्होंने एडमिशन ले लिया तो भले वो फेल होते रहेंगे, फेल होते रहेंगे, लेकिन एक समय ऐसा आएगा कि उनकी फेल को भी पास मान लिया जाएगा और उनका एमबीबीएस फाइनल। लेकिन दो वर्गों के लिए ये ये सुविधा नहीं है, ठीक है ना। तो भाई जाति जाति की बात है, समझ।
नहीं, बच्चा काम बच्चा कामना कर रहा है ना, ब्रह्म
बात कर रहे हैं।
नहीं, ब्रह्म वर्चस की जो कामना मनु में लिखा है, ब्रह्म वर्चस की जो कामना कर रहा है उसका इस उम्र में जनेऊ होगा, है ना। जिसको धन की कामना है उसका इस उम्र में होगा, जिसको रक्षा करना है, राज्य प्रशासन संभालना है, उसका इस उम्र में होगा। ये तो स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है।
आ, मेरा और एक क्वेश्चन है आ, ये धर्म के हिसाब से कि न्याय बड़ा है या माफी और हम्म, और प्रेम इसमें से दोनों बड़ा दोनों में से क्या बड़ा है?
न्याय प्रेम, ये कैसा सवाल है?
क्योंकि न्याय जो है वो कर्म के हिसाब से मिलता है कि किसको क्या करना है क्या नहीं ये जन्म में अगले जन्म में। और दूसरा एक लाइन ऑफ थॉट है धर्म में उसका उसका ज़्यादा फोकस रहता है माफ़ी और प्रेम। तो इसमें से दोनों में से श्रेष्ठ क्या है?
न्याय।
दोनों ही श्रेष्ठ।
न्याय, क्योंकि जो न्याय करने वाला है, जो न्याय करने वाला है उसी के अंदर ये गुण होगा कि वो किसी को माफ कर सकता है।
दोनों में से कोई तो श्रेष्ठ होगा।
समझ में आया? जिसके अंदर न्याय की प्रवृत्ति नहीं होगी, ध्यान दीजिए पहले, जिसके अंदर न्याय की प्रवृत्ति नहीं होगी उसके अंदर क्षमा की भी प्रवृत्ति नहीं होगी, वो किसी को क्षमा भी नहीं कर सकता।
तो क्या परमेश्वर लोगों के कर्म बुरे कर्म माफ नहीं कर सकता?
बिल्कुल नहीं करता, कर सकता नहीं, करता ही नहीं।
नहीं ये नहीं, नहीं मैं बताता हूँ, मैं बता,
बिल्ली बनाता है तो ये क्रुएलिटी नहीं है परमेश्वर की?
क्या कह रहे हैं?
उनको उनके कर्म के हिसाब से कुत्ता बिल्ली या जो कुछ भी बनाता है तो क्या ये क्रुएलिटी नहीं है?
मर्डर करोगे तो बनोगे ना भाई, मर्डर करोगे तो उसका दंड नहीं मिलेगा।
अरे भैया सुनिए सुनिए एक मिनट भाई, कार्तिक जी, कार्तिक जी ठीक है, आप कह रहे हैं कि कर्म के हिसाब से कुत्ता बिल्ली गधा सुअर बैल बिच्छू बना देते हैं, तो भाई हम कह रहे हैं कि कर्म करते समय जब आपने उनसे पूछा जब आपको कर्म करने के लिए उन्होंने स्वतंत्र रखा कि भाई, और उन्होंने बता दिया, आपको फीड कर दिया कि भाई आप जो कर्म करोगे उसकी ज़िम्मेदारी आपकी होगी, क्योंकि आपको प्रतिफल भी उसी के अनुरूप मिलने वाला है, इसमें मेरा कोई हक नहीं है।
ये अच्छा तो अच्छा तो
भाई साहब, वो बतोड़ू भाई साहब, बतोड़ू भाई साहब, बतोड़ू भाई साहब, सुनने की क्षमता रखो थोड़ा, सुनने की क्षमता, धैर्य रखो, धैर्य, धैर्य रखो सर, धैर्य रखो।
बतौर कौन बतौर नहीं मैं तो पॉइंट वाइज बात कर रहा हूँ ना।
अगला को बोलने दो, प्रश्न करके अगले को उत्तर देने दो, फिर उसके बाद से बोलना है ना प्रभु। जस्ट चिल डाउन, ठंडा पियो, बस उत्तर दे रहा हूँ। देखो,
आप कुछ भी क्यों बोलते हैं मुझे? मैं अच्छे से बात कर रहा हूँ।
अरे यार सुन तो लो यार भाई,
आपको बात करने की तमीज नहीं है।
मैं कह रहा हूँ, हाँ ठीक है, तो काय खातिर आए हो भाई, फिर आए काय खातिर हो? आपको खुद तमीज नहीं है।
ओके कैरी ऑन।
जब अगले से प्रश्न पूछ लिया सर, अगले से प्रश्न पूछ लिया तो वो उत्तर, जब आपको ही प्रश्न करना है, आपको ही उत्तर देना है, तो फिर मैं आपके साथ कौन सा बिहेव करूँगा? जब आप ही उत्तर हो, आप ही प्रश्न हो, तो हमसे पूछा मत करो, और अगर हमसे पूछे हो तो चुप भी रहा करो कि अगला आपको आंसर कर सके। चित भी मेरी, पट भी मेरी, सारे के सारे विक्टिम कार्ड एकदम नौटंकी बाज आ रहे हैं आज debate में, कसम से बता रहा हूँ। आपने प्रश्न कर लिया है, आप मुझे बोलने का मौका दीजिए, मैं आपकी जिज्ञासा का समाधान करने का प्रयास करूँगा। लेकिन जब आप मुझे बोलने ही नहीं देंगे तो फिर मैं क्या करूँगा?
ओके ओके सॉरी ओके
अब जैसे देखिए, आपने कहा ना कि ईश्वर ने ईश्वर के अंदर क्षमाशीलता अगर होती तो वो व्यक्ति को जो है माफ़ कर देता, उसके गुनाहों को माफ़ कर देता, उसको भेड़ बकरी गधा सुअर बिच्छू नहीं बनाता। ठीक है, माफ़ करने की जिस प्रवृत्ति की आप बात कर रहे हैं, जिस प्रवृत्ति की बात कर रहे हैं या जिस विचारधारा की आप बात कर रहे हैं, सबसे बड़ी बात यह है कि ईश्वर ने कर्म के लिए आपको स्वतंत्र रखा हुआ है। आपके कर्म में ईश्वर का कोई हस्तक्षेप नहीं है, और इसलिए हस्तक्षेप नहीं है क्योंकि उसने पृथ्वी पर सबसे स्मार्ट ब्रीड पैदा की है आपके रूप में, जिसको ये पूर्ण अधिकार दिया कि भाई तू अपने कर्म के लिए बिल्कुल स्वतंत्र है और फल भोगने के लिए भी एकदम स्वतंत्र है। यानी कि तेरे को मैंने रास्ते दे दिए भाई, इधर कुआँ है इधर खाई है, अब भाई तेरा दिल आता है तो तू कुएँ में गिर जा और तेरा दिल आता है तो तू खाई में घुस जा। थोड़ा उदाहरण सख्त है मेरा, लेकिन समझने का मंतव्य समझिएगा। तो उन्होंने अच्छे और बुरे की समझ के साथ आपको पैदा किया है। अगर आपको पैदा होने में दिक्कत हो रही है कि मैं पैदा नहीं हुआ हूँ, तो मान लीजिए आप टपके हैं, अपने आप आ गए हैं, सृष्टि अपने आप जैसे बन गई है, तो भी आपके अंदर इतनी तो समझ है ना सर कि मैं ये करूँगा तो इसका गलत परिणाम है, मैं ये करूँगा तो इसका अच्छा परिणाम है। तो जिस व्यक्ति को परिणाम पता है, बस आ रहा हूँ आपके पास, तो जिस व्यक्ति को परिणाम पता है कि ये परिणाम, इस इस कार्य के परिणाम मुझे दुख देंगे और इस कार्य के परिणाम मुझे सुख देंगे, तो जिसको परिणाम पता है उसके बाद से भी अगर वो गलत करता है तो उसको सजा नहीं मिलनी चाहिए सर, बिल्कुल सजा मिलनी चाहिए।
okay तो
क्योंकि जानने के बाद भी अगर कोई गलती करता है, जो नहीं जानता अगर वो गलती करता है तो वो क्षम्य होता है, लेकिन जानबूझ के जो गलती करता है वो क्षम्य नहीं होता है। तो इसीलिए जो आप कह रहे थे कि माफ़ कर देता, तो माफ़ क्यों करेगा जब उसने आपको बताया कि भाई ये करने में फ़ायदा है, ये करने में नुकसान है, उसके बाद भी आप आचरण विरुद्ध कार्य कर रहे हो। उसने कहा कि भाई तुमको ऐसे रहना है, ऐसे नहीं रहना है, उसके बाद से भी आप उनके नियमों को तोड़ रहे हो, तो फिर आपको किस बात की क्षमा चाहिए सर? किस बात की क्षमा आपको चाहिए?
तो ऐसे में तो फिर कोई भी
आप, मुझे लगता है कि आप उस कॉन्सेप्ट को मानते हैं जिस कॉन्सेप्ट में कोई आता है और वो आपके सारे गुनाहों को अपने ऊपर लेके खुद सूली पर चढ़ जाता है। ये फिलॉसफी हमारे यहाँ नहीं है सर।
हाँ बिल्कुल।
हाँ, ये फिलॉसफी हमारे यहाँ नहीं है।
ओके तो मेरा मेरा एक अ, फिर इसके ऊपर एक्सप्लेनेशन ये है कि सब इंसान पापी है तो फिर कोई भी मुक्ति नहीं पाएगा ऐसे।
हाँ।
क्योंकि एवरीबॉडी
किसने कहा सब इंसान पापी है? आ, आ, आप पापी है, अपना ठेका लो, हमारा ठेका क्यों ले रहे हो सर कि हम पापी हैं? गजब आदमी आए हो यार, बकवास कैसी बात कर रहे हो सर।
तो लोगों लोगों को क्यों जन्म मृत्यु का फेरा का झूठ बता के लोगों को फंसा रहे हो?
हम अब सुन लीजिए भैया, आप अपना ठेका ले, आप पापी हो, आप पापी हो, शुक्र है कि आपके लिए कोई दूसरा सूली पर चढ़ जाएगा, आपके गुनाह माफ हो जाएंगे, ठीक है ना भैया?
Of course, why not?
आपके गुनाह, हम हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। हमारे यहाँ हमें, हम अगर हमने गलत किया है हम उसकी सजा भाई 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 तुम्हारा मेरा नहीं,
तो तुम्हारा भगवान माफ नहीं करता है।
क्यों करें?
दिमाग ठीक करके बात करना और जुबान ठीक करके बात करना। मैंने कहा कि मैं वो गुनाह कर ही क्यों रहा हूँ मैं, जब उसने मुझे कहा कि तुम्हें गुनाह नहीं करना है, जब उसने मुझे अच्छे और बुरे की समझ दे के भेजा है, जब उसने कहा है कि तुम अच्छे और बुरे को समझ लो, जान लो, उसके बाद से भी मैं जाके गलत कार्य करता हूँ, तो फिर मुझे माफ़ी किस बात की चाहिए? अरे अनजाने में गलती किया तो समझ में आता है, जानबूझ के भी गलती कर रहा हूँ तो फिर तो मैं मूर्ख हूँ, और मूर्खों को किस बात की माफ़ी चाहिए?
अच्छा तो फिर कौन है जो ऐसा गुनाह नहीं करता है तुम्हारे इस तुम्हारे सोसाइटी में?
हाँ, करता हूँ छोटे बड़े पाप।
अरे भैया हमने कौन सा गुनाह, हमने तुम्हारी चड्डी उतार ली क्या भाई?
बामन बामन जो पत्थर की पूजा करता है वो पुण्यवान है।
अरे हमने किसी की चड्डी चुराई है क्या? नहीं, हमने किसी की चड्डी चुरा दी क्या भाई? तुम कौन होते हो तय करने वाले कि कौन ऐसा है कि जो पाप नहीं करता है, गुनाह नहीं करता है? अरे भाई तुम अपना देखो ना यार, तुम लोग इतने पापी बने पड़े हो कि तुम अपने पापी का, तो भाई सुन, भाई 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 बतड़ू महाराज, बतड़ू महाराज, बतड़ू महाराज, बतड़ू महाराज, बतड़ू महाराज, मैं कह रहा हूँ कि भाई आप इतने पापी हो, इतने पापी हो कि तुम लोगों के पाप इतने ज़्यादा हैं कि तुम्हारे पाप को बर्दाश्त करने के लिए ईश्वर का पुत्र आता है।
जो पत्थर की पूजा करता है न- नंगा बदन वो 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 पुण्यवान है। Come on, what kind of morality is this?
तो पापियों तुम्हें अपने अंदर सुधार करने की आवश्यकता है, हमको क्या घंटा बता रहे हो? हम लोग उतने पापी है ही नहीं कि हमारे लिए ईश्वर आए और हमारे पापों को अपने ऊपर ले। तुम अपने पाप से तौबा करो, अपने पाप के लिए सॉरी बोलो कि ईश्वर के पुत्र को तुम्हारे लिए दंडित ना होना पड़े। बेशर्म कहीं के, अपनी बेशर्मी के लिए तुम यार किसी को भी, भाई हम कह रहे हैं कि ईश्वर का पुत्र हो चाहे किसी का पुत्र हो या स्वयं साक्षात ईश्वर हो, हमें अपने पाप पर कंट्रोल करने के लिए हमारे पास जब ब्रेन है, दिमाग है, बुद्धि है, तो हमें अपने पाप को कंट्रोल करना चाहिए।
तो आप अब ये कह रहे हो मैं तो खूब जम के पाप करूँगा, है ही ईश्वर का पुत्र मेरे सारे पाप को बर्दाश्त करने के लिए, मेरे लिए दूसरा कोई सूली चढ़ने के लिए है ही। तो ये कोई बात थोड़ी होती है सर। हमारे ये कॉन्सेप्ट नहीं है। हमारे यहाँ तो ईश्वर जब साक्षात होता है तो वो हमारे लिए युद्ध भी नहीं लड़ता है, क्योंकि हमारा ईश्वर हमें नपुंसक नहीं बनाता, पुरुषार्थी बनाता है। हमारा ईश्वर ये कहता है कि मैं तुम्हारे साथ तो खड़ा हूँ पार्थ, लेकिन युद्ध तुम्हारा है और तुम्हें लड़ना पड़ेगा। तो फर्क है ना साहब,
आप तो कर्मण्यवादी कारस्ते मानते हैं ना,
तो फर्क है साहब, बहुत बड़ा फर्क है।
है ना?
हमारा ईश्वर हमारे साथ भी खड़ा होता है तो हमारे हिस्से का युद्ध नहीं लड़ता, क्योंकि वो ये चाहता है कि हमारी पीढ़ियाँ या हमारे बच्चे जो हैं वो पुरुषार्थी बने, वो कर्म करने वाले बने। वो हमें नपुंसक नहीं बनाता कि तुम्हारे हिस्से की लड़ाई भी मैं लड़ लूँगा, तुम्हारे हिस्से का दंड भी मैं सह लूँगा, तुम्हारे हिस्से के कोड़े भी मैं खा लूँगा, तुम्हारे हिस्से के सारे पाप भी मैं पचा लूँगा, तुम बस हमारे बच्चे हो, तुम बस गुलगुला होते रहो, गुलगुला होते रहो, पाप करते रहो। अभी इतना पाप करने की क्या मरे जा रहे हो यार, कभी तो कुछ अच्छा कर लिया करो। जम के पाप कर रहे हैं और फिर कह रहे हैं कि वो तो है ही हमारे पाप को बर्दाश्त करने के लिए, माफ करने के लिए। यही प्रवृत्ति आपको बार बार पाप करने के लिए उलझाती है सर, यही प्रवृत्ति। जब आपके अंदर ये भरा पड़ा है कि मुझको पाप करना है, मुझको पाप करना है, तो आप करोगे। हमारे यहाँ फिलोसफी ही नहीं है।
एक बात कहनी है, जो बाइबल है उसके यूहन्ना प्रकाशित वाक्य के अंत में
भैया हम बाइबल की बात नहीं कर रहे, सॉरी, हम बाइबल की बात नहीं कर रहे। किसने बोला हम बाइबल की बात कर रहे हैं भाई?
तो इनको
अरे भैया हम बाइबल की बातें नहीं कर रहे, हमको बाइबल से क्या लेना देना भाई, हमको बाइबल से क्या लेना देना भाई, हम बाइबल की तो बात ही नहीं कर रहे। कौन बाइबल घुसेड़ रहा है भाई बीच में? हम बाइबल पर बात नहीं कर रहे, बिल्कुल नहीं कर रहे। हमको बाइबल से क्या लेना देना भाई, हम तो बाइबल जानते भी नहीं, इस कहानी के बारे में हमको कुछ पता ही नहीं है।
अच्छा, तो मेरा प्रश्न ये है कि क्या तुम मुक्ति पाओगे? तुम बगैर पाप किए रह सकते हो? और अगर तुम मुक्ति पाओगे तो तुम ईश्वर, तुम ईश्वर बन जाओगे, ईश्वर बनना चाहते हो?
अरे भैया हम नरक चले जाएँगे, तुमको उससे क्या लेना देना यार। अरे अब सुनो भाई, सुनो, हम नरक में चले जाएं, तुमको, तुम काहे मरे जा रहे हो भैया? तुम्हारे हिस्से का दुख तो कोई सह लेगा ना, तो तुम्हारे लिए तो स्वर्ग साक्षात बड़ा पड़ा है। तुम पापी लोग कम से कम अपना पाप सुधार करो यार, हमारे, हमारे लिए क्यों मरे जा रहे हो भाई, हमारे लिए क्यों मरे जा रहे हो?
अरे पापी तो सब है यार, तुम भी हो पापी।
अरे तुम पापी हो, तुम पापी हो, तुम्हारा खानदान पापी, तुम्हारी पीढ़ी पापी, हमको पापी कैसे बोल दिया? तुम्हारी पूरी नस्ल पापी, गंदा आदमी कहीं का।
अच्छा, तो तुम ईश्वर हो, तुम ईश्वर हो, आर यू गॉड?
अब तुम अपनी बात करो, हमारी बात मत करो। तुम पापी हो तो सब दुनिया पापी है भाई, तुम पापी हो, तुम्हारा पूरा दुनिया पापी है, पागल आदमी कहीं का।
और तुम मुक्ति पा लोगे बगैर बिना पाप किए मुक्ति पा लोगे?
और कर्म से नहीं पाप से बंधे रहता है ना।
तुम अपनी बात करो ना भाई, तुम अपनी बात करो ना भाई, हमारी बात काहे कर रहे हो? मैंने कौन सा तुम्हारा लंगोटा खोल लिया कि मैं पापी हो गया? तुम अपनी बात करो, हमारी बात मत करो। तुम पापी हो, तुम्हारे पाप को बर्दाश्त भाई तुम पापी हो, तुम तुम पापी हो, तुम पापी हो, तुम्हारा पाप का सब फल भोगने के लिए कोई आ जाएगा, तुम टेंशन मत लो, तुम हमको पापी वापी मत बोलो, ठीक है?
अच्छा तो तुम कुत्ते बिल्ली बनोगे तो क्या तुम्हारा भगवान शैतान है?
तुम तुम ये किसी को बोलने के अधिकारी नहीं हो।
कुत्ते बिल्ली बनाने वाला भगवान शैतान होता है वो क्या माफ कर
अरे भाई तुम, भाई सुनो, तुमसे भगवान की डेफिनेशन नहीं समझनी, पापी आदमी तुमसे हम भगवान की डेफिनेशन समझेंगे। जब तुम खुद कह रहे हो कि तुम पापी आदमी हो, तो तुम्हारे जैसे पापियों से हम धर्म समझेंगे?
अरे मन में बुरा सोचना भी पाप होता है भैया मन में बुरा सोचना भी पाप होता है।
अरे तो तुम पापी हो ना यार, तो तुम पापी आदमी हो ना यार, मैं थोड़ी पापी हूँ,
तो तुम मन में बुरा भी नहीं सोचते हो।
मैं थोड़ी पापी हूँ, तुम पापी हो ना, तुमने खुद एक्सेप्ट किया कि तुम पापी हो, मैं पापी नहीं हूँ।
मैं तो एक्सेप्ट करता हूँ।
तो तुम पापी हो ना, तुम अपना पाप सुधारो, हमको काहे लेक्चर दे रहे हो भाई? तुम जाओ अपने पाप सुधारो पहले, अपना पाप कम करो।
अच्छा तो तुम पापी नहीं हो तुम भगवान हो।
अरे पापी अपना पाप कम कर, हमको लेक्चर मत दे, जा इधर से, पापी कहीं का।
You are God अरे तुम क्या गॉड बनोगे?
हाँ निकल पापी निकल, पहली फुर्सत में निकल जा पापी, पहली फुर्सत में निकल जा, पापी कहीं का।
इंसान हो।
पता यार ये पापी लोग आके यार debate में घुस जाते हैं यार।
ये शैतान बोल रहा है यार भगवान को हद करता है यार ये लोग।
तो पापी है, पापी से क्या उम्मीद पालोगे यार? खुद कह रहा मैं पापी हूँ, पापी से,
भाई दोबारा ऐसे पापी दोबारा ऐसे पापी लोग पैदा करके लाता हूँ। पापी लोगों को
अरे भाई एक एक पापी से क्या उम्मीद पालना, एक पापी से आप और क्या उम्मीद पाल के रखोगे? इसीलिए तो ये पापी हैं, और इतने बड़े वाले पापी हैं कि इनके पाप के लिए स्वयं ईश्वर के पुत्र को इनके पाप बर्दाश्त करने आना पड़ता है यार। फिर भी शर्म नहीं आती इनको कि कैसे हम अपने पाप को हम कम कर दें, और हमको आके ज्ञान दे रहे हैं कि तुम पापी, तुम पापी, तुम पापी।
हमारी मुक्ति नहीं होगी।
ये ठेका लेकर बैठे हैं ये हमारी मुक्ति। भाई तुम्हारी मुक्ति होगी ना, अरे तुम्हारी तो मुक्ति हो जाएगी, तुमको तो फ्री का पाप करने का, धरती पर रहो तो खूब पाप करो भाई, आएंगे ही हमारे पाप झेलने के लिए। अरे भाई मैं मानता हूं कि जो आपके पाप को अपने ऊपर सहने के लिए आ रहे हैं, कम से कम अगर उनके लिए आपके दिल में इतनी ही रिस्पेक्ट है, इतना ही आप उनका आदर करते हो, तो कम से कम इतने वर्षों में आप अपने लाइफ को ऐसा क्यों नहीं बना पाए कि जो एक बार हमारे पापों की वजह से अपने आप को इतने कठिन परिस्थिति में, इतने कठिन दुख में डाल चुका है, अब तो हम अपने आप को सुधार कर लें कि दोबारा उसको ये दुख ना झेलना पड़े, दोबारा उसको ये कष्ट ना झेलना पड़े। लेकिन फिर भी पाप करे जा रहे हैं, अनलिमिटेड पाप करे जा रहे हैं, और नहीं तो हमको भी पापी बता रहे हैं। ये कहाँ से पाप खत्म करेंगे ये लोग? गजब लोग हैं यार।
और मैंने ये जो बात बोली है भैया, इसका किसी धर्म पंथ संप्रदाय से, किसी किताब से कोई लेना देना नहीं है। कोई ज़बरदस्ती उड़ता हुआ तीर नहीं लेगा।
अगली बार पापी लोग ना आए भैया और हमको ज्ञान ना दे मुक्ति का।
नहीं इतने खूब पापी लोग आए भैया, खूब पापी लोग आए। हम तो पापियों के लिए ही बैठे, हम खुद बहुत बड़का पापी हैं। अभी बताओ ना भाई साहब कह रहे थे तुमको मोक्ष, अब हम कब कहे हमको मोक्ष चाहिए, कब बोले रहे हमको मोक्ष चाहिए?
हम नरक में सड़े तो क्या?
भाई अरे अभी, अरे अभी हमको कई बार आना है इधर, अभी हम बहुत बार आने वाले इधर आएंगे, स्ट्रीम चलाएंगे, फिर तुम लोगों से मिलेंगे, क्योंकि हमको मालूम है तुम्हारा खुद का तो मोक्ष नहीं होने वाला है।
कहाँ कहाँ से आ जाते हैं लोग?
ये सारे निशाचर रात में घूम रहे हैं खुला।
अरे जातिवाद पे चर्चा थी, पता नहीं कहाँ पाप और मोक्ष पे चले गए।
अरे यार मतलब भाई क्या फिलोसफी है, क्या लेना देना हम लोगों को इसे। अरे आप अगर आप अपने आप को पापी मानते हैं तो आप अपने पाप में कमी लाइए, सुधार करिए। हमको का घंटा प्रवचन मारने आए हैं।